हेलो एवरीवन, वेलकम अगीन टू लंगरे देतीमन, तो देखिए क्लास 7 की कोश्यन आंसर कर रहे हैं हम लोग, और आज हम करने वाले हैं 7 चेप्टर आजादी का आंदोलन और राजिस्थान, तो बिल्कुल समय को ना बरवात करते हुए कोश्यन को दिहान से देखना है और उसका आंसर देने की कोशिश करना है भारत में एक संगठित किसान आंदोलन की सुरुवात का श्रे किसे दिया जाता है भारत में एक संगठित किसान आंदोलन किसे कहा जाता है तो वह मिवाड का जो बिजोलिया किसान आंदोलन है उसे ही कहते हैं एक संगठित किसान आंदो आत्मक आंदोलन था इसमें कोई भी हिंसा नहीं हुई थी पिजोलिया किसान आंदोलन कितने वर्षों तक चला तो यह आंदोलन 44 वर्षों तक चला था बिजोलिया किसान आंदोलन का संबंद किस जिले से था तो इस आंदोलन का संबंद जो है वह था भीलवाडा जिले से ठी नेक्स्ट देखिए विजोलिया किसान आंदोलन किस जाती के द्वारा प्रारम किया गया था तो इंपोर्टेंट है विजोलिया किसान आंदोलन किस जाती के द्वारा प्रारम किया गया था यह है धाकर जाती द्वारा प्रारम किया गया था याद रखना है कौन सी जाती है ध कर जाती है अभी देखिए हल ही में वीडियो का एक्जाम हुआ था कल हुआ था और आज भी कुछ बच्चों का एक्जाम चल रहा है तो देखिए उसमें भी इन बुक्स से ही सारे के सारे कुशन आये थे जो कल एक्जाम हुआ था मैं उनकी बात कर रही हूं तो यहां जितने भी कुछन पूछे गए थे इतिहास के सभी के सभी इन बुक्स से ही पूछे गए थे तो इसी लिए इन बुक्स को पढ़ना बहुत जरूरी है नेक्स्ट देखिए कुश्यन 5 बिजोलिया किसान आंदोलन का प्रथम चरण क्या था तो यह आंदोलन 1897 से लेकर 1941 तक चलता है 44 सालों तक जिसमें पहला चरण रहा 1897 से 1914 तक बिजोलिया किसान आंदोलन का दूसरा चरण क्या रहा तो दूसरा चरण 1914 से 1923 तक रहा और इसका जो तीसरा चरण रहा बिजोलिया किसान आंदोलन का वह रहा 1923 से 1941 तक ठीक है यानि याद रखना है आपको 1897 में प्रारम होता है और 1941 तक चलता है किसने बिजूलिया के किसानों पर 84 प्रकार के कर लगाए थे तो दिखिए 1897 में राओ कृष्ण सिंग आता है और वह बिजूलिया के किसानों पर 84 प्रकार के कर लगाता है और यहीं से आंधोलन प्रारम हो जाता है 84 प्रकार के कर की सिकायत नान जी पतेल और ठाकरी पतेल ने किस से की थी? याद रखना है बहुत अच्छे तरीके से 84 प्रकार के कर की सिकायत जो है नान जी पतेल और ठाकरी पतेल ने की थी? किस से की थी मेवाड के महाराना से की थी ठीक है याद रखना है महाराना के पास जो है वो कौन गए थे नानजी पटेल और ठाकरी पटेल सिकायत से नाराज होकर राओ क्रिशन सींग ने कौन सा कर लगा दिया था तो यहां उसने एक और कर लगा दिया था चवरी कर ठीक है चवरासी कर पहले से ही लगे हुए थे और नाराज होकर उसने एक और कर लगा दिया चवरी कर कुश्यन 11 है बिजोलिया की किसानों पर तलवार बंधाई कर किसने लगाया तो तलवार बंधाई कर प्रत्वी सींग ने लगाया था वहीं चवरी कर किसने लगाया था कृष्चन सींग ने लगाया था विजोलिया किसान आंदोलन के पहले चरण में किसानों ने किसके नित्रतों में अध्यक्षता की थी तो जो पहला चरण होता है 1897 से 1914 इस वी तक ठीक है तो इसमें किसानों ने साधू सीता रामदास पते करंचारण और प्रहमदेव के नित्रतों में जो कृष्ण राव था उसकी इस कारवाई का विरोध किया था और नेत्रतों यहां किया था विजे सिंग पतिक ने 1917 में किसकी स्थापना की थी तो दूसरा चरण जो है इसमें शामिल होते हैं विजे सिंग पतिक और विजे सिंग पतिक जो है यहाँ पर उपर माल पंच बोर्ड की स्थापना करते हैं याद रखिएगा उपर माल पंच बोर्ड किसे संबंदित है विजोलिया किसान आंदोलन से इसकी स्थापना करने वाले थे विजे सिंग पतिक इन्होंने 1917 इस्वी में उपर माल पंच बोर्ड की इस्थापना की थी और ये विजोलिया किसान आंदोलन का नेतरत भी कर रहे थे वहीं पर विजोलिया किसान आंदोलन की दूसरे चरण में किसने नेतरत्व किया अलागी नेत्रत्व जो हैं कर रहे थे विजे सिंग पतिक लेकिन बाद में ये मानिक के लाल वर्मा को भी अपने साथ ले लेते हैं और फिर ये भी इसका नेत्रत्व करते हैं बिजूलिया किसान आंदोलन के तीसरे चरण में नेतरत्व किस ने किया तो तीसरे चरण में जमना लाल बजाज ने किया तो चलिए थोड़ा सा रिवाइज करा देते हैं पहले चरण में सादू सीता राम फते करण चारण और ब्रहम देव थे 1897 से 1914 तक दूसरा जो चरण होता है 1914 से 1923 तक तो उस समय विजय सिंग पतिक और मानी किलाल वर्मा थे तीसरा जो चरण होता है वह होता है 1923 से 1941 तक और इस समय नेतरतु कर रहे हैं जमना लाल बजाज 1941 में मेवाड के प्रधान मंतरी रागवाचारी के आदेश देक किसे विजोलिया भेजा गया तो यहां पर राजस्व मंतरी मोहन सिंग महता कौन है जो राजस्व मंतरी था डॉक्टर मोहन सिंग महता ये विजोलिया जाते हैं किसके आदेश पर रागवाचारे के आदेश रागवाचारे कौन थे? 1941 में मेवाड के प्रधान मंत्री रही रागवाचारे. विजोलिया किसान आंदोलन से सम्मंदित महलाएं कौन सी है? पूछा जा सकता है एक्जाम में, इंपोर्टेंट है, अंजना देवी चौधरी, नारायनी देवी वर्मा, रमा देवी, ये सबी जो महलाएं थी, ये किसान आंदोलन से सम्मंदित रही है, किस किसान आंदोलन से? विजोलिया किसान आंदोलन से सम्मंदित रही है, नेक्स्ट तो इसलिए मैं बोलती हूं कि आप लोग जदी नोट्स बना रहे हैं तो नोट्स बनाईए जहां से भी कर रहे हैं करिए लेकिन इनको बार बार रिवाइज करिए ट्रेंज कमिशनर का सम्मन जो है यदि पूंदी किसान आंदोलन आगया बिजूलिया किसान आंदोलन आगया अलवर किसान आंदोलन आगया जी के बेंगू किसान आंदोलन आगया तो हो जाते हैं confused तो इसी लिए ज़रूरी है वीडियो को बार-बार सुनना और खुद के notes जो है वो बनाना color-trench commissioner ने कहां के किसानों पर गोलियां चलाने का आदेश दिया तो ट्रैंज commissioner ने govindpura के किसानों पर गोलियां चलाने का आदेश दिया था ठीक है और यहाँ पर बेंगू किसान आंदुलन जो हुआ था उस समय गाओं का नाम क्या था गोविंद पुरा और बिजोलिया किसान आंदुलन के समय गाओं था गिर्धर पुरा ठीक है रूपा जी और क्रपा जी का समबन किस किसान आंदुलन से है तो यह बेंगू किसान आंदुलन से समबन दित है ठीक है थोड़ा सा रिवाइज करिए नानक जी पतेल और ठाकरी पतेल विजोलिया किसान आंदुलन से समबन दित है और यहाँ पर जो दो किसान हैं रूपा जी और कृपाजी ये हैं बेंगू किसान आंदोलन से संबंदित नेक्स्ट देखिए कोशन 22 त्रेपन में से कितनी मांगें बेंगू किसान आंदोलन में पूरी की गई थी तो कितनी मांगों को पूरा किया गया था तो यहां पर देखिए 34 मांगें जो हैं वो मान ली गई थी ठी बूंदी किसान आंदोलन कब हुआ तो यह आंदोलन 1926 इसवी में हुआ था बूंदी किसान आंदोलन का नेतरत्व किस ने किया था तो हमने देखा कि बेंगु किसान आंदोलन का नेतरत्व किस ने किया था राम नारायन चौधरी ने वहीं बुंदी किसान आंदुलन का नित्रतुक किया पंडित नैनुराम और राम नारायन चौधरी और हरुभाई किंग करने। अलवर किसान आंदुलन कब हुआ था तो यह आंदुलन 1921 इस्वी में हुआ था। अलवर किसान आंदुलन के समय अलवर के शाशक कौन थे तो अलवर किसान आंदुलन के समय अलवर के शाशक थे महाराजा जैसिंग। पूछा जा सकता है एक्जाम में अलवर किसान आंदोलन के समय जो महराजा थे वह थे जैसिंग अलवर किसान आंदोलन में कहां पर सैक्रों किसानों पर गोलियां चलाने का आदिस दिया गया तो यहां नीमूचणा गाउं में एक सभाखा आयोजन हो रहा था तो वहां पर किसानों पर गोलिया चलाने का आदेश दिया गया था नीमूचणा कांड को महात्मा गांदी ने किसकी संग्या दी थी तो इसे जलिया वाला भाग हत्या कांड की संग्या दी थी किसने महात्मा गांदी ने महात्मा गांदी ने इसे राजिस्थान का जलिया वाला भाग हत्या कांड कहा था जैपूर राज्य का सबसे बड़ा ठिकाना था सीकर ठीक है? याद रखना है जैपूर राज्य का सबसे बड़ा ठिकाना कौन सा था उस समय सीकर था सीकर आंदोलन के समय सीकर के साशक कौन थे? तो यहाँ कल्यान सींग जो थे वैस सीकर के साशक थे सीकर किसान आंदोलन के समय में किस किसान आंदोलन की चर्चा लंदन के हाउस ओफ कॉमन्स में हुई? अब देखे इतना ज़्यादा इंपोर्टेंट कोशन है कई वारे एक्जाम में पूछा गया है और आगे भी पूरी-पूरी आने के समभावना रहती है कि यह सीकर किसान आंदोलन ही था जिसकी चर्च लंदन के हाउस ओफ कॉमन्स में हुई थी सीकर किसान आंदोलन के प्रमुक नेता कौन थे तो यहाँ पर सरदार हरलाल सिंग, नेतराम सिंग, प्रत्वी सिंग, गोठडा ये सभी नेता थे जो कि इस आंदोलन से जुड़े थे चिड़ावा में किसने सेवा समिती का गठन किया था, तो मास्टर काली चरण द्वारा जो है, चिड़ावा में सेवा समिती का गठन किया गया था तो यहाँ पर जो किसान आंदोलन थे, वो आपके पूरे होते हैं इस चैप्टर के अकॉर्डिंग, और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जन जाती आंदोलन के बारे में पढ़ने वाले हैं, और ये कोशन आंसर जो हैं, वो आपके लिए राम बार्ण हैं, पूरा चैप्ट करते हैं, इतने important question जो हैं, वो आप लोगों को किसी भी guide से नहीं मिलने वाले हैं, आपको इन books को पढ़ना जरूरी है, इतना पढ़िए, इतना पढ़िए कि आप किसी भी exam में बैठेंगे, वहाँ इन ही वैसे question जो है, वो आपके exam में हर बार पूछा जाता है, और पूछा भी जाएगा, इन ही book से question बनते हैं, जब भी कोई checking होती है, answer की, तो यहीं से question की answer check होते हैं, तो इस चीज़ को आप दिहान रखिए, ठीके, मिलते हैं, next video में, thank you